मेरे परिवार जनो मोदी ने आपको दीई हुई एक और गैरंटी पूरी कर दी है अब लोग सभा और विदान सभा में बेनों के लिए 33 प्रतिसत सित्य आरक्षित हो जाएगी भाजपा सरकार में नारी शक्ती बंदन अधिनियाम अब सच्चाई बन चुका है और कल ही हमारे राष्टपती द्रवपती मुर्मुजी जो आदिवासी महिला उन्होंने कहल उस पर हिस्ताक्षर करके अब उसको कानून भी बना दिया है लेकिन भाईयों बैनों मोदी तो करेगा मोदी जो गारंटी देता है ना वो पूरी करता है लेकिन आपको खास करके माताओं बैनों को बहुत सतर्क रहना होगा बहुत मुष्टिल से इतना बड़ा पड़ाव हमने पार किया है तीस साल से लटका हुआ था आप सोचे तीस साल सरकार ने आ गई बोलती रही नाटक करती रही काम ने किया कॉंग्रेस और इसके गमंडियात साथी उनको लग रहा है कि मोदी ने क्या कर दिया वो गुस्षे से भरे हुए हैं उनको लगता है ये सारी माताओं बैने अब मोदी को ही आशिरवात देगी उनकी निन्ध हराम हो गई है और इसके कारण डर के कारण अब वो नए नए खेल खेल रहे हैं आपको मालू है नचाते हुए भी उनको सहुंसंद में समर्सरे क्यों करना पड़ा क्यों करना पड़ा माताय बैने अब आपकी जो एकताओ जाग रुखता आये ना इससे वो डर गए थे इसलिए उनको ये माता और बेनों आपके चरण में आना पड़ा है लेकिन आप अब उन्होंने नया खेल शुरू किया है अब वो बेहनों में भी फूट डालना चाहते हैं उनको लगता है बेहने संगडित हो गई तो इनका तो खेल पूरा इसलिए ये माता ये बेहने संगडित नहों जाती बाद में उनको तोड़ा जाए भाती भाती के तर्क दर करके उसमें विभाजन कर दिया जाए भाती भाती के जूट फैला दिये जाए मैं 36 गड़ की माता और बेहनों को कहना चाहता हूं ये आने वाले हजारों साल तक प्रभाव पैदा करने वाला निर्यना है ये हर परिवार में माता और बहनों को नई शक्ति देने वाला काम को है आपकी बेटी का भविश उज्वल बनाने का काम हुआ है कृपा करे मेरी माता है मैंने यह जूठ बोलने वालों के जूठ में नफजा आए यह आपको तोड़ने की कोशिच करें मत करना आपकी एकता बनी रहनी चाहिए आपके असिरवाद बनने रहने चाहिए ताकि आपके स अपने मोदी पुरा कर पाएं